भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने एक बार फिर से इतिहास रच दिया है। भारत के LVM3 rocket ने हाल ही में श्रीहरिकोटा उपग्रह प्रक्षेपण स्थल से ब्रिटेन स्थित वन वेब के 36 सैटेलाइट को लॉन्च किया। 643 टन वजनी और 43.5 मीटर लंबे LVM3 rocket ने 5805 किलोग्राम लगभग 5.8 टन वजन के 36 सैटेलाइटों को लॉन्च किया। इसे 26 मार्च को सुबह 9 बजे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO ने मिशन को L V M three M three one web India two नाम दिया है। वन वेब इंडिया मिशन में वन वेब नाम के यूके स्थित वन वेब ग्रुप कंपनी से संबंधित है और वन वेब को न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के बीच समझौते पर हस्ताक्षर किए गए, जो ISRO की वाणिज्यिक शाखा है। 36 उपग्रहों वाला पहला सेट 23 अक्टूबर 2022 को लॉन्च किया गया था। वन वेब के अध्यक्ष सुनील भारती मित्तल ने अक्टूबर 2022 में कहा था कि ISRO की वाणिज्यिक शाखा न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ने 1000 करोड़ रुपए से अधिक के लॉन्च शुल्क को दो चरणों में बहत्तर उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए वन वेब के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। LVM3 ISRO का सबसे भारी भरकम प्रक्षेपण यान है, जो अब तक पांच सफल उड़ानें पूरी कर चुका है, जिसमें से चंद्रयान दो भी शामिल है। दरअसल ब्रिटेन की वन वेब ग्रुप कंपनी ने ISRO की वाणिज्यिक शाखा न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के से बहत्तर उपग्रह लॉन्च करने का करार किया था। ISRO के अनुसार एक साथ भेजे गए उपग्रहों का वजन लगभग 5805 किलोग्राम है। LVM3 तीन चरणों वाला रॉकेट है। इसमें पहले चरण में तरल ईंधन, ठोस ईंधन द्वारा संचालित दो स्ट्रैप ऑन मोटर, दूसरा तरल ईंधन द्वारा और तीसरा क्रायोजेनिक इंजन है। ISRO के हैवी लिफ्ट रॉकेट की लो अर्थ ऑर्बिट में 10 टन और जियो ट्रांसफर ऑर्बिट तक 4 टन की वहन क्षमता है। LVM3 ने अब तक चंद्रयान टू मिशन सहित लगातार पांच सफल मिशन को संचालित किया है। रॉकेट की उड़ान के 19 मिनट से अधिक समय बाद LEO में network access associated limited OneWeb के 36 उपग्रहों का पृथक्करण शुरू हो गया। उपग्रहों को सतासी दशमलव चार डिग्री के झुकाव के साथ 450 किलोमीटर की गोलाकार कक्षा में स्थापित किया गया। यदि मिशन सफल होता है तो भारत द्वारा लॉन्च किए गए विदेशी उपग्रहों की कुल संख्या उन्नीस सौ निन्यानवे से शुरू होकर 422 हो जाएगी। यह वन वेब के 36 उपग्रहों की यह अंतिम किस्त होगी और मिशन के सफल होने के बाद भारत के भारतीय समूह और यूके सरकार द्वारा समर्थित ब्रिटेन की कंपनी के पास अंतरिक्ष में परिक्रमा करने वाले 618 उपग्रह होंगे। धन्यवाद।